कि राश्ची सर्ट कि आज कि सम्विधान दिवसे क्योंकि हमने 26 तारीक और साथ तारीक दो सम्विधान विसेश के लिए रखी है और सम्विधान विसेश के लिए इसनी रखी है क्योंकि बहुत ज्यादा शोर मच रहा है कि सम्विधान खत्रे में हैं सम्विधान खत्रे में यह यों कहें कि आज कल जो मार्कीट में दुकाने हैं उन प्रयाज लिटरली भी खूब रहा है लोगों ने खूब चापे खूब बट रहे हैं कि सम्मिधान को बचाना है तो चाप चाप के बचाना है ऐसा वो मानते हैं तो संविधान को अगर बचाना चाहते हो तो एक रास्ता तो कई बार बताया है कि आपको इखटे होना है इखटे हो जाएंगे तो रास्ता आसान है बच जाएगा मगर एक उससे भी आसान दासता है अगर समिधान को स्टोंग करना चाहते हैं और बचाना चाहते हैं तो वह बहुत ही सरल है आप उसको कह सकते हैं कि उसका नाम हम रख सकते हैं सत्थक डंद बुद्ध ने ग्यारे प्रकार के सत्थक डंद दिये थे भिक्कों के लिए कैते भिक्कू कोई हतियार नहीं रखता भिक्कू करुना मुदीता भाय चाहारे में रहता ऐसा नहीं है बुद्धने ग्यारे सत्थक माने होता है छुरी चुरा और दंड माने होता है डंडा यानि ऐसा डंडा जिसके अंदर छुरी और छुरा है ग्यारे प्रकार के अलाओ किये थे बुद्धने यह विने पीटक में लिखे हुए है मैं कहीं से वैसे नहीं बोला और विने पीटक है जो पाली भासा से संस्कायद करके लेके आया वही विनेपिटर जो नियम में दिया हुआ है और उसी सत्थक डंड को आज तक भी बहुत साई लोग अपने साथ लेके घूंगते हैं जबकि भिक्कों ने उसको छोड़ दिया तो अब हम एक अंबेट कर सत्थक डंड बना ले और कमाल की बात यह है कि लोग आप से कहते हैं कि हमें संविधान बचाना है हमें संविधान बचाना है तो आप पैसा दो यह परची लोग हमको सम्हिलन करना है हमको ऐसा करना है हमको वैसा करना है हमको पैसा दो हमको पैसा दो संविधान बचाना है मगर जैसे जैसे आप प कर दोगे तो सम्मिधान बच जाएगा यह गारंटी है इस बात की यह वीदा पीपल कहता है कि अगर आपने पैसा देना बंद कर दिया तो सम्मिधान पच जाएगा और पहले से मजबुत हो जाएगा यह ठीक वह पैटन है जब आप यह कहते हो कि हम किसी धर्मिस्तल पर जो प प्रचार करता है फिर हमारे बच्चे के बच्चे और पैसा देते हैं इस प्रकार हमारी पीड़ी की पीड़ी पैसा देती चली आ रही है और हम आडंबर पे आडंबर में धस्ते जा रहे हैं तो चक्र है चलता तो कहते हैं हमारे लोग के भई इस आडंबर के स्थल वाले ज हो जाएंगी तुम हमें पैसा देना बंद कर दो यह देस पैसा ले तो पैसा ले रहे वो क्या रहे है क्योंकि जतने भी जतने भी लोग अपने आपको संस्ता कहते हैं या जितने भी संखन कहते हैं, वो सब इसलिये जीवित हैं, क्योंकि उनको ये उमीद रहती है, उनकी उमीद पूरी होती है, कि जब भी 14 अपैल आएगा, जब भी 6 दिसंबर आएगा, जब भी जोती भाफुले का जनम दिन आएगा, तब भी समिधान का डे आएगा, जब भी कोई हमें खतरा बताएंगे, लोग उनको पैसा दे देता है, और्योंस वोझत के देते हैं, वो बार बार अपने परच्शनालेकर आते हैं, बार बार अपने कूपन लेके आते हैं, तो धमिक लोग भी बहुत रहके आते हैं, तो जो पत्र पत्रीẹगई ऑले, वो भी दे दे और जो कितावे चापते हैं वो भी बहुत आते हैं कि आपका फोटू चापेंगे नाब चापेंगे पैसा दे दे तो जो लड़कों के दलबल हैं उन्होंने भी आजकल ये काम किया है कि हम ऐसे ऐसा करेंगे वैसा करेंगे हमको पैसा दे दे तो जो सरकारी जो करमचार भी करें तो उसके गाल बदेना खीच के दो उसकी एफाया करा देना क्योंकि संग डिकलेर करता है वीदा पीपल के हम पैसा पबलिक से नहीं लेते हमारे इतने खर्चे नहीं है तो पैसा देके आप अपने समिधान को अपने डॉक्टर अमेटर के साथ कैसे विश्वाजगात कर दे और कैसे मारते हो आप क्योंकि जब एक ही काम के लिए सो संस्थाय बनी होती है वो सो वार पैसा लेने आती है तो इसका मतलब एक ही काम को करने के सो लोग है तो काम कैसे होगा तो काम नहीं हो सकता तो इसका मतलब यह है कि हम पैसा दे देकर उनको मजबूत करते हैं औ और वो अगली वार फिर अगली वार आ जाते हैं और हम कभी उनसे नहीं कहते हैं कि भाई एकी काम के लिए तुम अलगलग पैसा लेने क्यों आते हैं यह पैसे का जो सीष्टम है सेंट्राइज होना चाहिए पैसा तो हमको देना चाहिए मगर सेंट्राइज सिस्टम देना चाहिए सेंट्राइज सिस्टम ऐसा होता है कि जैसे गुर्द्वारा प्रवंद्ध कमेटी है भारत के अंदर वो गुर्द्वारों का प्रवंद्धन करती है तो उनके लगातार साल है वो जमीन खीडने में विभाहर बनाने में उंके बहुत सारे संस्ता है उसे अने में लगाता चलता कराती है पंजाब कराती है रहने का सुझाब कराता है क्रिष्टन्स का है उनके चात्रों के महिनाओं कर भंग से रहते हैं वहां काम चलता रहता उनके school चलते रहते हैं और उनके school college खुलते भी रहते हैं लगाता है जब कि वह संख्या में बहुत कम है तो उनका centralized पैसा आता है हमारे हाँ क्या हो रहा है हम यह कहते हैं हम बड़े सीधे और सच्चे बड़े बहुत बड़ी आदमी हम किसी की बुराही लेना पसंद नहीं करते तो हमारे पास जो आता कहता है कोई बात नहीं तू भी ले जा हमें किसी का बुरा नहीं बना जितने लोग आये सब ले जा वही पैसे देखो काम सही करते रहे हैं यह ठीक ऐसी इस्तिती है जैसे आप अपने घर के पांच ज तरो लड़ो आपस मित ल towards me तुम्हेरे साहथ ही ले ड़ाओ पैसे series इस अपने ही भाइयों को से कर जंगें अद रहर हैं और फिर रोते हैं हमारा कुछ नहीं होता हमारी कोई सकता नहीं हमारा कोई प्राटि नहीं हमारे धं दों के लोग निकममे हैं हमारे सकारी करμचारी कु था फिर हम रोते हैं हम कितने सारे जो बुद्धी जीवी लोग है जो पत्र पत्र का चलाते हैं अगर आप पैसे चपअने के लालच में 102 सो 500 बुदे के तो उनको लगता है कि हमारी किताब चल ले जब्कि उस किताब सी कोई वैरिंउ नहीं है क्योंकि वह 102 सु लोगों में ऊसमें कोई होता नए तो यह जो किताब वाले बी जो बुद्धी जीवी जो लेखक का अपने आप कहते हैं जो अपने आपको पतकार कहते हैं ये बुद्धी जीवी बुद्धी हीं लोग हैं इनको इतनी भी अकल नहीं है करें अगर सारे ओề villages भी तुम्हें देखके बागी quality की निकलती उसमें बहुत अच्छा content होता तो पूरी दुनिया में लाखों जाती तो तुम लाखों कमाते और अर्वों का business करते और वहां उस पब्ली के से हाउस की इज़त होती है और वो टक्कर देता पूरी दुनिया को मगर एक छोटा सा कहीं चा कोई course करके आता है और ना भी करके आया और वो अपना अकवाँ चला के बस पूरे दिन यह ढूंटा रहता है कि किसके पास जाओं फोन करके किसके पास नहीं यही हालत हमारे जो आजकर लड़के जो यूटूब चलाते हैं उनकी है वो खबर उसकी चलाते है जो उनको पांसो सासो हजार रुपे देता है आप उनकी खबरें देखोगे तो आपको ध्यान आएगा कि एक ही आदमी की खबरें एक चलने वारा निकालता है और उसको प्रोजेक्ट करता है तो जो मीडिया हमारा है और जो मेन प्रोजेक्ट के लिए आपने दुखों को दूर दूर करने के लिए और जैसे जैसे हम उनको पैसा देते जा रहे हैं वैसे वह संटन हजारों से लाक हो गए और ती सिलाग future पॉँच गए और वो आगे बचेन, जब बंधों जाना बंधों जाना है, तो बेसिकली हमकों यह समझना है कि अगर हमकों जीवित रहना है, और इनको भी जीवित रखना है, क्योंकि यह जो च्छोटे-च्छोटे लोग है, यह पनप नहीं सकते, अगर ये मीडिया हाॉस बड़ा हो जाता अगर ये नेता सारे इखटे हो जाएं अगर ये समाजी स्क्वर्ट सारे इखटे हो जाएं तो हम जीतेंगे तो ये भी बचेंगे तो हमको थोड़े दिन के लिए इनको पैसा देना बंद कर देना चाहिए इन पर करोणा ममता करनी बंद कर देनी चाहिए और इनको कहना चाहिए कि भाई पैसा तुम्हारा रखा हुआ है बावा साब ने का बीस महिसा देना है हम बीस की जिगे आपको पंदर महिसा देंगे पैसा तुम्हारा रखा हुआ है देखो यह रखा हुआ है हैं कि एक स्थेम किताब CPA करेंगा वही सिस्टम सारा सारा पृबिकाशन करेंगा वही सिस्टम बुद्धिभार बनाएगा वही कबीर भवन बनाएगा वही सारे संटों के भवनों मनाएगा वही काईकर्म लगाएगा और एक यसी काईकर्म नगाएगा अगर 14 अप्रेल का होगा, 14 अप्रेल पे 5 हैर कारीकर्मक्रम नहीं लगेंगे एकला सहर में, जो यह अधीबेसन होते हैं, अलग vigilig सामाजिक सेंचर्मों के, यह 100 जिगे खाना बनता है, तो सो गुना खचा बड़ता है वो नहीं सोचेंगे तो क्या सोचना है बड़ा सहल काम हो गया अगर अपने बच्चों को बचाना है, अपने समिधान को बचाना है, अपने देश को बचाना है, अपने फ्यूचर को बचाना है, तो कुछ दिनों के नहीं है, असहयों का अंदोलन करते ना चाहिए, इनको पैसा नहीं देना चाहिए, इनको दिखाते रहना चाहिए, कि तु दो, हमारे जंडे आएँगे, आप चंदा दो, हमारा जहाज का टिकेट आएगा, तो जो उसमें राजनितिक पार्टियां अलग-छिंगे होगे, पहले इखक्ट्या के आओ, शारे धम के लोग सारे कविर पंती सारे रविदास के सभी जितने भी संतों के लोग है इखटे हो के आओ जितने भी किताब मेगजिन चापने वाले हैं कि रहे सब इखटे हो किताबों के पैसे तब देंगे तो अखवार भी चल जाएगा फिर अंग्रेजी का भी उडिया का भी तमिल क साबीर तेलगू का सारे अख्वार चल जाएंगे क्योंकि एक ही तो चलेगा तो फिर उनको कहो कि भे सारे के सारे जितने भी धंके लोग हैं सब इखटे होके आओ तो उनको कहो कि भे जितने भी यह हमारे मीडिया के पत्काल लोग हैं जो यूट्यूब चलाते हैं भाई सब इखटे हो के आओ तो जब तक हम उनकी यह जो इच्छा है जो उनको बारवार पैसा मिलता एक हम रहता है अगर यह हम रोकेंगे नहीं और उनче संस्थात्तों नाम पर रहा रहुत तुम में के इतनी अकल नहीं है तुम पेवेक तू सोसाइटी नो चला लो अधम के जब बुद्ध एक है तो धमका चला लो जब बावसाब एक है तो समाजी कि चला लो तो यह तो चलाएं ना इखटे होने में हो सकता टाइम लेंगे मगर यह जो डॉक्टर अंबेट करका जो सत्तक दंड है कि आप पैसा मत दो यह इतना कारगार है कि आपको कहीं जाना कहीं आना नहीं है इक कहीं आना नहीं है जो यह एक सो उन्तारिस लोग यहां उस्लिए कर दिया है कि बाई पैसे नहीं देने हैं और हम पैसे देनेे को मना नहीं कर रहें कि व ROB साब उस्हाने उससे ज्यादा देंगे उन्होंने पांच परश् logistics आई हम और यह रखे ने पैसे नहीं दिए हो चाएगा कि आफ हमें लोग पैसे नहीं नहीं है औरبार मुर्ण बाहरवाला भी कोई देगा तो कितने लोगों को देगा मालो अगर हमारा को दुश्रमन है और इन को फंडंधिंग भी कर ना चाहेगा तो इन में आपस में जूतन पैजार हो जाएगी इन में आपस में गुत्थम गुत्ता हो जाएगी आपस में लड़ेंगे तो ये फिर हम इन से भी पूछ लेंगे जब हम तुम्हें पैसा नहीं देता तो ये पैसा कहां से आता है तुम्हारे पास में कि तुम्हारी गाड़ी में पै धान, आपके बावासाब, आपके अम्बेटकर, आपके बुद्ध, आपके सबकी आडिलोजी बच जाए और उससे ये भी फाइदा होगा कि हमारे लोग सीधे सच्चे हो जाएंगे, फिर उनको चंदे खानी के अधर से छुकतारा मिल जाएगा, तो वो सीधे सच्चे हो आपके ने के राश्ते बंद कर दिये, उनके पापके राश्ते बंद कर दिये और हमारा कल्यान हो जाएगा, यकीन मानो ये डॉक्टर अम्बेटकर का सत्तक डंड है और ये काम करेगा, इस पर काम करना है, जोडने जोडने के लावा इस पर भी काम करना है, तो आज से हमें की रसत पानी बंद कर देंगे तो यह जोड़ेंगे जब हम इनका पैसा बंद कर देंगे तो यह जोड़ेंगे और जब यह जोड़ेंगे और हम जीतेंगे और फिर जीत हमारी पक्की है तो डबल स्पीड हमारी हो जाएगी इधर हमें जोडने का काम करना है और उधर हमें इन पापी न बन जाए हमारा पैसा ले लेके तो इनको पाप से मुक्ष करो इनको पैसा मत दो इनकी दिस्त मत दो सब ठीक हो जाएगा समिधानी बच जाएगा धन्यवाद थैंक्यू वेरी मच्च सुदीर सर कर दो दो सब्सक्राइड झेल्डेश नसा समिधा जाएगा सिसΤ मत दो कर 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 दो झाल झाल